हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो शिवालर्निंग फोर मोर अपडेट्स यू कन अलसो लॉग इंटो और वेबसाइट www.shivallearning.in तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो रॉंग आंसर और कोक्शन आये थे आंसर शीट में उसके लिए जेए मेंस के स्टुडेंट्स को बोनस मार्क्स मिलेंगे हैं नहीं मैंने इस पर एक वीडियो बनाई थी कि जो आंसर की है उस पर बहुत सा मिलेंगे या नहीं मिलेंगे उसकी मैं जानकारी यहां पर साजा कर रहा हूं यह एक न्यूज आर्टीकल है तो चलिएगा इस शुरू करते हैं शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्ष्ट अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे ऐसी रेगुलर अप्डेट के लिए सब्सक्राइब करें और साती बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए एंटे कंडुक्ते जाई मेंस 2019 जनुरूरी सेशन और देराफ्टर रिलीज इस ओफिशिल कोक्षिन पेपर और आंसर की students, teachers, coaching centers have claimed that some questions and or answer were incorrect students were given an opportunity to submit discrepancies with a fee of rupees 1000 per question here is a breakdown of questions answer that were supposedly incorrect in J.E. means 2019 January also known as first attempt and what is likely to happen to them तो guys, बहुत सारे coaching centers, teachers and students ने claim करिए कि जो answer की है वो गलत है तो उसके लिए हम बताना चाहते कि bonus marks मिलेंगे या नहीं तो as per the analysis, there could be an overall number of 15 incorrect questions with highest 11 in physics and 2 each in chemistry and mathematics तो guys, जो भी questions गलत थे इसमें जो bonus marks की जो गुंजाईश है वो यह है अगर बात करें इसके लिए हम पिछले कुछ सालों की उस पर चलते हैं तो हर अगर कोक्शन गलत दिया वा था और एक भी option सही नहीं था तो हर किसी students को four marks दिये गए थे उस कोक्शन दिया था, bonus marks दिया था, four marks हर उस कोक्शन पर जिसके कोक्शन गलत था कोई option ही सही नहीं था उसमें और अगर इसी कोक्शन के more than one correct answer था तो उसमें जिनोंने answer दिया था जिस भी candidate ने उनको marks मिले थे यानि कि अगर एक कोक्शन है उसके options में दो answer correct लग रहे हैं तो अगर students में एक भी दिया है, उस कोक्शन को attempt कर रहा है तो उसे marks मिले थे, ऐसा 2015 में हुआ था, तो तब CBSी conduct कर रहा था था, इस बार NTA कर रहा है, तो decision of national testing agency in this regard shall be final and binding, students whose claims are found correct shall get their fee refunded, और जिनोंने claim कर रहा था, fee pay कर ये पर कोक्शन 1000 रुपीज और claim कर रहा है कोक्शन, अगर सही होता ह है वो, तो उनको उनकी fees refund हो जाएगी, और 31 January को result आ जाएगा, jemain.nice.in पर, but the questions is, कि CBSी की तरह क्या NTA भी ऐसा करता है, जो 15 questions claim करें students ने, कि wrong है, जिनके multiple answer से, मैंने इस पर एक वीडियो बनाई हो, पर उसकी link आ रहे हैं, आप उसे देख सकते हैं, कि कौन कौन से questions wrong थे, त तो 15 plus questions wrong बताये गए हैं, और देखते हैं होता क्या है, अगर CBSी की according NTA काम करता है, तो शायद bonus marks मिल जाएंगे, बट फिर भी एक final answer की आनी बाकी है, तो वैज ऐसी regular updates के लिए हमारे चनल शिवा लर्निंग जरू सब्सक्राब करिए, और साथी bell icon भी प्रेस करती है, ताकि हम झानमष auroc का करते हैं, तिन एच हैं जगर ह्रू सब्सक्राइब करू सकता है, तो शासित, बास आनी खाल ठाहम श्लिएמhy करें तो पर सके कर सके कर दे की जुथरों एक हैं जूरा मैंसेक क कर दो